दोस्तों GST में शोक और नोटिस किस परकार इशू के जायेंगे? इसके लिए State Government के दोरा गाईड़ लाइन जारी की गई है दोस्तों GST में, GST Officer के दोरा बहुसे वेग शोक और नोटिस इशू के जा रहे थे इसलिए State Government के दोरा ये सर्कुलर जारी किया गया है कि किस परकाद से GST officer को शोक और नोटिश इशू करने है इसमें बताया गया है कि GST officer को proper inquiry और investigation के बाद ही शोक और नोटिश इशू करने है यानि कि जो fact है उन्हें ascertain करना है और allegation जो लगाना चाहता है उसके लिए उसके पास sporting evidence होने चाहिए और जो GST में शोक और नोटिश form दिये गए है उस format में ही issue किया जाएगा क्योंकि नॉमली देखा गया है कि GST officer उस form को follow नहीं करते हैं जो कि GST act में दिये गए हैं उसमें से कोई line जो वो delete कर देते हैं जैसे कि किस दिन personal hearing होनी है इस extra इसलिए यह जो है guidelines जारी की गई है और यह भी बताया गया है कि जो notice है वो fact or legal provisions के लिए बिल्कुल clear होना चाहिए यानि कि कौन से आरोप GST officer लगा रहा है कि GST act की कौन सी provision को violate किया गया है वो clearly mention करने होंगे शो को notice में इसके अलावा ये भी GST officer को बताना होगा कि taxpayer को कौन से document submit करने है या फिर कौन सी compliance करनी है इसके अलावा hearing के दुरान भी कोई additional evidence की जुरूर पढ़ सकती है या फिर additional anomalies जो है वो direct की जा सकते हैं GST officer के दवारा इसके बारे में ही भी notice में ही mention किया जाएगा और जो GST portal है उसके उपर entirely depend नहीं करना है शो को notice को issue करने के लिए क्योंकि उसमें जो reason दिये होते हैं वो proper नहीं होते हैं इसलिए GST officer को ensure करना ह है कि जो copies है reason की वो show को notice के साथ attach कर दे GST portal पे इसके अलावा जो प्राइम फेसी amount due है उसे quantify करना होगा और notice में ही पताना होगा इसके अलावा ये भी GST officer mention कर सकता है कि proceeding के दौरान additional demand भी निकाल दी जा सकती है और ये भी clearly mention करना होगा कि क्या taxpayer return representation देना चाता है या फिर personal hearing के लिए भी appear होना चाता है जिस authority को show को notice का reply दिया जाएगा taxpayer के दवारा उसके लिए specifically mention किया जाएगा notice में ही कि उसका word क्या है designation क्या है email id क्या है वो सभी show को notice जो है वो with this statutory timeline में जो कि GST act में दिये गए है उसके calling dispose of किये जाएंगे इस परकास सभी GST officer को हिदाय दी गई है कि वो show को notice को issue करते हुए इन guidelines को ध्यान में रखे और journal in charge को instruction दी गई है कि वो इसकी compliance को monitor करें दोस्तों यह जो guidelines है वो Delhi government के दोरा issue की गई है तो आपको ensure करना है कि जो आपको जो show को notice मिला है उसमें सभी जो है rule follow हुए हो otherwise आप उस show को notice को challenge कर सकते हैं उमीद करते हैं दोस्तो आपके लिए यह news useful रही होगी किर्पया like कीजिए और share कीजिए ताकि सभी लोगों तक यह जानकारी पहुँच पाए और वो GST की compliance कर पाए रेगुलेट GST और tax update के लिए इस channel को subscribe करें Friends आप TDS, Income Tax, GST और accounting software Auditrail के साथ compliance असानी से कर सकते हैं इन software के demo देखने के लिए आप हमें mobile number के साथ email कर दीजिए taxil.gmail.com पर आप हमें telegram app CS App Basing Taxil पर join कर सकते हैं थाके आप GST और income tax के regular update अपने mobile पर ही प्राप्त कर सकें